Hello everyone, you are welcome to best notes tutorial. और आज हम बात कर रहे हैं इतिहास की, और हड़प्पा और सैंधव सभ्यता आज हम कंप्लीट करेंगे। जितने भी इससे क्वेश्चंस बनते हैं वो सारी चीज़ें करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का जो क्लास है उसे शुरू करेंगे। और जैसे इससे नदियों से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जगह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और उनकी लोकेशन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फिर फाइनली ये पूछा जाता है कि कौन सी जगह से कौन सी चीज़ें मिली हैं। तो सबसे पहले जो मैं आप लोगों को कहता हूँ कि अगर हम इतिहास पढ़ रहे हैं या भूगोल पढ़ रहे हैं तो उसमें थोड़ा सा हमें पिक्चराइजेशन करना है। तो अभी पहले आप लोगों को एक शॉर्टकट बता दूं। और ये जो नदियां हैं आप लोगों की, यहाँ पे तीन चार नदियां आप लोगों को दिख रही होंगी। आपकी कौन सी है? सबसे पहले है आपका झेलम, फिर है चेनाब, फिर है रावी और फिर है आपका सतलुज। तो झेलम से ऊपर सॉरी सिंधु है। अगर ऊपर देखेंगे आप तो ये आपकी कौन सी जा रही है? सिंधु। अब इसको याद कैसे रखना है आप लोगों को, तो सांझ को चरस, इसका फॉर्मूला है आपका सांझ को चरस। सांझ को चरस पियेंगे, जो भी आप कर सकते हैं इसको। तो सांझ को चरस, सौ से आपका सिंधु हो जाएगा, आप देखेंगे ये। और इसको थोड़ा सा एक पिक्चर इस तरह से बनाइए, देखिए ये आपका झेलम चली गई ऊपर को, यहाँ टच कीजिए इसको, थोड़ा यहाँ से एक एक नदी यहाँ से निकालिए और दूसरी यहाँ और तीसरी नीचे को निकाल लीजिए, ठीक है। तो आप लोगों को सांझ को सांझ को चरस, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका सिंधु, झेलम, रावी, चेनाब और सतलुज। तो इस तरह से ये जो पिक्चर है आप लोगों को बार बार इसे बनाइए, जितनी बार आप बना बनाएंगे उतना बेटर है, ठीक है। इस तरह से बनाते चलिए इसको, आपको जैसे ही ये बनेगा, देखिए दो लाइनें ऊपर को चली गई, ये इस तरह से चली गई, तो आप लोगों को याद रहेगा कि ये कैसे सांझ को चरस जो है उससे आप लोगों को पता चल जाएगा। अब बात आती है कि जो प्लेसेस हैं कौन से पाकिस्तान में हैं, कौन से यहाँ आप लोगों को याद रखना है, इस प्लेस में कौन कौन सी हैं। और एक जगह आती है आपकी गुजरात, गुजरात तो गुजरात में कौन कौन सी हैं। अब सबसे पहले जो फॉर्मूला है आपका वो आप लोगों को इसमें पीडीएफ में मिल जाएगा, यहाँ पर आप लोगों को, ठीक है, आप लोग उसे पढ़ सकते हैं, बार बार पढ़िए और उनको याद कीजिए। अमीर चंदू का कोट मोहन ने हड़पा और गुम कर दिया, ये मैंने जो था फॉर्मूला बनाया था उसमें आपकी सारी चीज़ें आ जाएंगी। यहाँ से देखिए, अमीर चंदू का कोट मोहन ने हड़पा और गुम कर दिया, थोड़ा सा और जूम कर लेता हूँ, यहाँ से चलेगा। अमीर चंदू का कोट मोहन ने हड़पा और गुम कर दिया, दिया में आपका देहरी याद रखना आपको, ठीक है। तो चलिए यहाँ से देखते हैं, अमीर अमरी, चंदू चन्हूदड़ो, कोट कोट दीजी, मोहन मोहन ने हड़पा हड़प्पा और गुम गुमला और दिया से देहरी। ये हो गए आपके पाकिस्तान के सारे। इसके अलावा आप लोगों को सिर्फ पाकिस्तान में एक और याद रखना है, बलूचिस्तान में, वो है आपका मेहरगढ़, ठीक है, मेहरगढ़। तो आप अगर ऐड भी करना चाहे तो आप ऐड कर सकते हैं कि अमीर चंदू का कोट जो गुम किया वो मेहरगढ़ में किया। अब बात आती है कि इस साइड के जो ये हैं, तो इसके लिए आपका क्या है, आलम काली राखी बना रो, ठीक है, आलम काली राखी बना रो। तो आलम से आपका आलमगीर हो जाएगा, यूपी में है। राखीगढ़ी जो हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा प्लेस है, ये आपका हरियाणा में है। उसके बाद क्या है, कालीबंगन, कालीबंगन आपका राजस्थान में है। ध्यान दीजिए, मैं आपको बार बार कहता हूँ कि जब भी आप क्लास लेंगे तो ये जूम करके ये लाइंस जो हैं वो आप लोगों को ध्यान देनी है, कौन कौन सी लाइंस कहाँ कहाँ जा रही है। तो कालीबंगन जो है वो राजस्थान में, ये पॉइंट है। उसके बाद है आपका राखीगढ़ी, मैंने आपको अभी बताया सबसे बड़ा प्लेस है हरियाणा में। बना रही, तो जो राखी बन रही है वो हरियाणा में बन रही है, याद रखिए, ठीक है, हरियाणा में बन रही है। उसके बाद एक प्लेस है रोपड़। रोपड़ को कैसे याद रखना है? रोपड़ को आपको याद रखना है कि ये पंजाब में किस तरह से याद होगा। एक तो आप प से याद रख लेंगे, रोपड़ पंजाब, ठीक है। दूसरा आप करेंगे कि जो पंजाब में होता है धान, धान क्या कर रहे हो, रोप रहे हैं, ठीक है, तो रोपड़। तो कई बार वैसे हरियाणा से भी कंफ्यूजन हो जाता है, लेकिन आपको प से याद आ जाएगा कि आप जब लिखेंगे रोपड़ तो ये आपका पंजाब में है, ठीक है, ये आप लोगों का याद हो गया। अब उसके ऊपर आप लोगों का आता है एक जगह मांडा, इसे थोड़ा सा मैं जूम इन कर लूँ, ये हो गया आपका मांडा, ठीक है। तो मांडा के पास आपको थोड़ा सा ऊपर जाके एक एक और वर्ड याद रख लीजिए अभी के लिए, वो है आपका बुर्ज होम। बुर्ज होम में गर्त आवास मिले थे, ठीक है, और कुत्ते की, कुत्ता भी किसी इंसान के साथ में दफनाया गया था वहाँ पे। तो आपको क्या करना है, एक पिक्चर आप बुर्ज होम के लिए याद रख सकते हैं, एक छोटा सा होम, ये बुर्ज होम है, और यहाँ पे एक कुत्ता था, ये एक आदमी था, और बुर्ज होम यहाँ से किसी ने मिट्टी डाल दी और दफना दफना दिए गर्त आवास में, ठीक है, मीन्स गड्ढे में घर थे उनके। तो ये आपको बुर्ज होम याद हो जाएगा, बाकी चीज़ें याद हो गई होंगी। अब बात आती है यहाँ पे जो गुजरात आपका प्लेस है। गुजरात के बारे में एक चीज़ बता दूं मैं आप लोगों को, गुजरात की जो लाइन होती है ना, कई बार हमारे दिमाग में आता है कि गुजरात बस इतना है, लेकिन गुजरात क्या है, यहाँ नीचे तक है। आप लोगों को थोड़ा सा नीचे तक आप लोगों को देखना है, ये जो आपका लाइन है, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो फॉर्मूला है आपका वो है सुरकोटड़ा को रोज रंग में धो लो। देखो यहाँ पे मैंने फॉर्मूला इसे जूम इन कर लेता हूँ, ये है आपका सुरकोटड़ा को रोज रंग में धो लो। तो ये जो पीडीएफ आपको मिलेगी उसमें आप आ, आसानी से इन चीज़ों को देख सकते हैं जो क्लास में आप लोगों को मिलती है। तो अब देखिए सुरकोटड़ा को रोज रंग में धो लो, तो चलिए देखते हैं। सुरकोटड़ा को रोज, रोजड़ी, रंग, रंग में धो से धोलावीरा और लो से लोथल, मे से मेहगांव। तो मेहगांव क्या है, सबसे नी, नीचे प्लेस है, ठीक है, उसका हड़प्पा सभ्यता का, और सबसे ऊपर मांडा को माना जाता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। सॉरी, जो मैंने आपको अभी बुर्जहोम बताया था वो मांडा के थोड़ा नीचे है, तो इसलिए यहाँ पर आपको बुर्जहोम याद रखना है, ठीक है। इसको थोड़ा सा लोकेशन इसकी चेंज हो गई थी, तो आपको बुर्जहोम यहाँ पे याद रखना है, ठीक है, क्योंकि मांडा सबसे ऊपर है। तो चलिए अब आगे चलते हैं। ये हमने कर लिया, इतना हमें सारी चीज़ों का नॉलेज हो गया कि कौन सी चीज़ें कहाँ कहाँ हैं। एक ही बार में आप लोगों को याद हो गया होगा वैसे, लेकिन आपको अगर वोकेबलरी इसकी कंप्लीट नहीं है आपकी, या आपने पहली बार इन्हें सुन रहे हैं, तो बस आप आधे घंटे इसके साथ टाइम स्पेंड कीजिए, आपको सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। अब यहाँ देखते हैं कि दूसरी चीज़ आती है जो कि है कौन सी जगह किस नदी के किनारे पे है। उसके लिए आपका है लोभी मौसी हरा कंघा रमा रोस बस। लोभी मौसी हरा कंघा, लोभी मौसी कैसी है? आ, लोभी है, और हरा कंघा, कंघा कैसा है? हरा है। रमा रोस बस। इसी तरीके से आपको बार बार इसे पढ़ना है, याद हो जाएगा। मैंने बहुत बार आपको बताया है कि जो ट्रिक होती है, ट्रिक सिर्फ हमारे ब्रेन में किसी चीज़ को इस्टेब्लिश करने के लिए होती है। एक बार इस्टेब्लिश हो गई है तो ट्रिक को छोड़ दीजिए और उस चीज़ को रिपीटिशन कीजिए। तो लोभी से आपका हो गया लोथल, और भा से हो गया भोगवा। मौसी में मोहनजोदड़ो और सिंधु, हरा से हड़प्पा और रावी, कंघा काली कालीबंगन और घग्गर, और इसे आप कालीबंगा को आप काला घाघरा से भी याद कर सकते हैं। रमा रंगपुर और मादर, और रोस रोपड़ और सतलुज, ठीक है, बस बनवाली और सरस्वती। तो ये आपको याद हो जाएंगी। एक एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए सारी चीज़ों में मेहनत कीजिए। सिर्फ तीन से चार महीने की मेहनत है आपकी, आप लोग निकल जाएंगे। और फिर उसके बाद आप चाहे इन चीज़ों को छुए ना छुएं, लेकिन आपको एक एक नंबर के लिए फ़ाइट करनी है। अब देखिए यहाँ पर कुछ आता है प्रमुख स्थलों की खोज, खोज से रिलेटेड क्वेश्चन आता है। तो रोए का बीबी लोरा हंस के मरा, रोए का बीबी लोरा हंस के मरा। आपको इसे इसी तरह से बोलना है, थोड़ा सा उटपटांग लगता है लेकिन ये बहुत जल्दी याद होता है। रोए का बीबी लोरा हंस के मरा। रोए, रोए से मतलब हो गया आपका रोपड़। रोपड़ को ढूंढा था यज्ञदत्त शर्मा ने, तो रोए हो गया आपका रोपड़। रोपड़ कहाँ था? पंजाब में। आपका का बीबी काली बंगा या काली बंगन इसे बोला जाता है। बीबी का बीबी काली बंगन, तो बीबी आपको याद हो गया होगा। और बी थापर, बी से बी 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 थापर और बी बी लाल। तो इसको थोड़ा सा इस तरह से भी याद रखते हैं। आ, कई बार ये ट्रिक देखने को मिलती है कि जो काली बंगन है उसको बीवी ने कहा था कि काले कंगन ले आना, ठीक है, लेकिन वो ले आया लाल, तो उसको बहुत सारे थप्पड़ पड़े, ठीक है। तो इस तरह से कालीबंगन भी याद रह जाता है, ये भी एक ट्रिक है इसकी। लोरा, लोरा में लोथल और रंगनाथ राव, हंस के मरा हड़प्पा, और इसे दयाराम साहनी ने किया था। इसे हद मरा भी पढ़ा जाता है। अगर आप इसे हद मरा भी करेंगे, हद मरा, तो हद से दयाराम साहनी है, तो हंस के मरा, तो हद के मरा भी बोल सकते हैं आप। तो मरा हो गया आपका मोहनजोदड़ो और राखाल दास बनर्जी। तो इसी के साथ हमारा क्या हो गया, ये जो खोज है, ये खोज भी हमारी हो गई है। अब चलते हैं अगले उसमें पेज में। ये आपका जो शुरुआत का था हड़प्पा और सैंधव सभ्यता, इसको देखते हैं। प्रमुख स्थल और नदी किसके किनारे पे कौन सा है। यहाँ पे आप लोगों को कालीबंगन बनावली जो है वो रंगोई नदी पर भी बताई जाती है, ठीक है, सरस्वती पर भी बताई जाती है। तो सरस्वती को आप अगर ऑप्शन में सरस्वती या रंगोई है तो आप चूज़ कर सकते हैं, अगर सरस्वती भी है तो सरस्वती ही चूज करनी होती है। वैसे दोनों ऑप्शन साथ में नहीं दिए जाते। तो चलिए आगे देखते हैं। लोभ सुधा आलम, इसे आपको थोड़ा सा पोइट्री के अंदाज में पढ़ना है। लोभ सुधा आलम हिना के पड़ोस में बना, रंगीन काल घर जाकर चंद्रमोहन सिद्धू का हरा कोट सीधे रमा से ले आया, हरा कोट सीधे रमा से ले आया। तो लोभ सुधा आलम, लोभ सुधा आलम यहाँ पे आपको देख रहा हूँ, ला लोभ सुधा आलम हिना, ठीक है। तो देखते हैं इसको। लोभ से हो गया लोथल और भोगवा, ये हमने पीछे भी देखा था। सुधा सुतकागेंडोर और दाश्क नदी, आलम हिना आलम गीर और हिंडन नदी के किनारे पे है। पड़ोस तो रोपड़ आ गया आपका, तो इससे आपको पड़ोस याद रहेगा सतलुज। बना रंगीन, बनावली रंगीन रंगोई नदी के किनारे पे। कालघर कालीबंगन और घग्गर या घाघरा या काला घाघरा, इस तरह से। चंद्रमोहन सिद्धू, चन्हूदड़ो और मोहन जोदड़ो दोनों जिनके पीछे दड़ो दड़ो आ रहा है वो सिंधु नदी में दौड़ो, ठीक है, सिंधु नदी में दौड़ो। तो चन्हूदड़ो और मोहनजोदड़ो ये क्या है, अब इंग्लिश में करेंगे आप तो मोहन चन्हूदड़ो और मोहनजोदारो इस तरह से आएगा, लेकिन हिंदी में आप दौड़ो कर दीजिए इसको। तो सिंधु नदी के किनारे पे। हरा, हरा में आ गया आपका हड़प्पा जो कि रावी नदी के किनारे पे है। कोट सीधे, कोट दीजी सिंधु नदी और रमा रंगपुर और मादर नदी। तो ये आपके क्या हो गए टोटल जो जगह हैं उनको हमने याद कर लिया। तो पहली चीज़ होगी आपके स्थल आप लोगों को याद हो गए, उसके साथ में आप लोगों को नदियाँ याद हो गई। दूसरा जो है इस पीडीएफ में आप लोगों को क्या मिल रहा है कि जो आप लोगों के प्रमुख स्थल हैं और उनकी खोज किस तरह से हुई थी। तीसरी चीज़ जो आप लोगों ने याद की है वो है आपका अमीर चंदू का कोट मोहन ने। तो ये आपका पूरा प्लेसेस जो हैं वो आप लोगों को इस तरह से याद हो जाएंगे।
आगे चलते हैं, नेक्स्ट जो है इसमें क्या है कि ये हम अगले, अगला जो वीडियो आएगा उसमें पूरा ये एक तरह से टेस्ट है आप लोगों का, और इनमें मैं आप लोगों को सारे जो टर्म्स हैं वो आप लोगों को इसमें डिस्क्राइब करूंगा कि किस तरीके से हमें इसे यूज़ करना है। तो ये एक, एक तरह का आपका सेल्फ टेस्ट होगा, सेल्फ टेस्ट भी होगा, और इसी को मैं आप लोगों को यहीं पर एक एक करके सारी चीज़ें बताऊंगा कि कौन सी चीज़ें किस तरीके से आप लोगों को याद करनी है। तो इतने टर्म्स अगर आप लोगों ने कर दिए सिंधु घाटी सभ्यता से, तो आपका ये समझिए कि सिंधु घाटी सभ्यता का हंड्रेड परसेंट आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है। तो मिलते हैं अब अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। तैयारी करते रहिए और आ, वीडियो को अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा।